हे गाइस, आज मैं आप लोगों के साथ SHARE करूंगी must have product for every girl जो डे टू डे लाइफ में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है हमारी ब्यूटी रूटीन में। तो चलो वीडियो को शुरू करते हैं। First microfibre towel. Microfibre towel normal towel से अलग होते हैं। Face towel and body towel अलग होना चाहिए। माइक्रोफाइबर टॉवल मल्टीपर्पज़ टॉवल होते हैं जिन्हें हम बॉडी और फेस के लिए यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि ये स्किन पर हर्ष नहीं होते हैं, स्किन को इरिटेट नहीं करते हैं एंड हेयर के लिए तो बहुत ज़्यादा यूज़फुल होता है क्योंकि सेवेंटी परसेंट वाटर को सोक कर लेते हैं एंड बहुत जल्दी हेयर ड्राई भी हो जाते हैं। और माइक्रोफाइबर टॉवल बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव भी नहीं होता है, बहुत ज़्यादा रिजनेबल भी होता है। मैंने अमेज़न से लिया है, तो आप लोग परचेस कर सकते हो और एक अच्छा टॉवल में इन्वेस्ट कर सकते हो। नेक्स्ट है ड्राई ब्रशिंग, जो कि सब कोई नहीं करते हैं। आयुर्वेदा के अनुसार ड्राई ब्रशिंग करने से ब्लड फ्लो अच्छे होते हैं, हमारे स्किन का जो सेल्स होता है वो नेचुरली रिपेयर होता है, बॉडी में जो डेड सेल होता है वो भी रिमूव होता है। ड्राई ब्रशिंग करने से जो पोर्स होता है वो अनक्लॉक होता है। ड्राई ब्रशिंग से बॉडी में जो डेड सेल होते हैं वो रिमूव होता है एंड बॉडी का जो टेक्सचर होता है वो भी स्मूथ होता है। ड्राई ब्रशिंग वैसे तो बैम्बो एंड प्लास्टिक में भी मिल जाता है, पर ये मैंने लोकल मार्केट से लिया था और ओनली ट्वेंटी रुपीज़ में लिया था। तो मैं ज़्यादा फैंसी ड्राई ब्रशिंग तो यूज़ नहीं करती हूँ, आप चाहे तो कर सकते हो। और इससे स्किन बहुत ज़्यादा स्मूथ और अच्छा रहता है, तो ये ज़रूर करना। हफ्ते में एक से दो दिन आप आराम से इसको यूज़ कर सकते हो। वैसे ड्राई ब्रशिंग मैं पहले नहीं करती थी, पर जब से मैंने ड्राई ब्रशिंग करना शुरू किया है, मेरा बॉडी का जो टेक्सचर है ना बहुत ज़्यादा हार्ड था, तो अभी बहुत ज़्यादा स्मूथ हो गया है। नेक्स्ट है बाथटब, जो कि फेमिनल लाइफस्टाइल को अपग्रेड करता है। ये मोस्ट Useful प्रोडक्ट है जो हमारे प्राइवेसी को मेंटेन करने में हेल्प करता है। जैसे कि आपके फैमिली में बहुत ज़्यादा मेंबर है, आप वॉशरूम से डायरेक्ट नहीं निकल सकते हो, तो आपको वॉशरूम में ही रेडी होना पड़ता है, ड्रेसअप करना पड़ता है। वॉशरूम में ड्रेस बहुत ज़्यादा गीला हो जाता है, मेसी हो जाता है, तो आपको एक बाथटब ज़रूर लेना चाहिए। ये Must Have प्रोडक्ट है, बहुत ज़्यादा रीजनेबल है, फाइव हंड्रेड से मैंने अमेज़न से लिया था। बहुत ज़्यादा Useful प्रोडक्ट है, तो इसको ज़रूर ऐड करना। नेक्स्ट है स्पोर्ट्स ब्रा, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, पर हम लोग उतना ध्यान नहीं देते हैं, जबकि ये Must Have प्रोडक्ट है।
डे टू डे लाइफ में सबसे ज़्यादा हम लोग जो यूज़ करते हैं वो है स्पोर्ट्स ब्रा, इनवेयर। बट हम लोग क्या करते हैं, अपने कपड़े में ज़्यादा इन्वेस्ट करते हैं और इनवेयर में कम। हमेशा अच्छा ब्रांड का, अच्छा क्वालिटी का ही स्पोर्ट्स ब्रा या फिर इनवेयर में आप इन्वेस्ट करना। एंड स्पोर्ट्स ब्रा आपका वर्कआउट के टाइम पे बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है, आपको एक अच्छा कवरेज मिलता है। मेरी एक सिस्टर ने मुझे बोला था कि आप स्पोर्ट्स ब्रा के बारे में बताओ, तो यहाँ पे मैं SHARE कर रही हूँ। आप लोग हमेशा स्पोर्ट्स ब्रा में अच्छे से पैसा इन्वेस्ट कीजिए एंड अच्छा क्वालिटी का लीजिए ताकि वो अच्छे से आपको सपोर्ट दे, कंफर्टेबल दे। एंड कोई भी ब्रा ले रहे हो तो उसमें से तीन बेसिक कलर आप हमेशा रखना, एक वाइट, एक बेज और एक कोई भी कलर रख सकते हो, पर ब्लैक ज़रूर रखना ताकि आप ऑल्टरनेट में इसको यूज़ कर सकते हो। अभी तक का मेरा कैल्विन का जो स्पोर्ट्स ब्रा है ये सेवन थाउजेंड में मैंने दो पीस लिया था। अभी तक का बेस्ट परचेस रहा है, बहुत ही अच्छा क्वालिटी का है। आप लोग अगर लेना चाहते हो तो इसमें पैसा इन्वेस्ट कर सकते हो, या फिर आप जीवामी में का जो स्पोर्ट्स ब्रा आता है या फिर जो नॉर्मल जो ब्रा आता है वो ले सकते हो, वो भी आपका पंद्रह सौ, सत्रह सौ या फिर दो हज़ार के अंदर मिल जाता है। बहुत अच्छा क्वालिटी का होता है, सॉफ्ट होता है, आपको बहुत ही कंफर्टेबल फील करवाता है एंड बिल्कुल भी गर्मी नहीं लगती है। तो अभी समर का टाइम आ रहा है तो आप कोई भी अगर ब्रा ले रहे हो या फिर स्पोर्ट्स ब्रा ले रहे हो, वो आप हमेशा क्वालिटी चेक करके ही लेना ताकि आपको कंफर्टेबल फील करवाए। कुछ कुछ चीज़ें आपको हमेशा ध्यान रखना है कि जो भी आपका साइज है वो साइज में ही लेना और स्पोर्ट्स ब्रा कभी भी आप लूज़ मत लेना, उससे आपको अच्छा सपोर्ट नहीं मिलेगा, क्योंकि वर्कआउट के टाइम पे आपको एक अच्छा सपोर्ट मिलना और कंफर्टेबल फील करवाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और हमेशा आप कोशिश करना वाइट स्ट्रैप ब्रा लो, ताकि आप अगर कोई भी ऐसा टॉप पहन रहे हो, ट्यूब टॉप के जैसा, आपको वो अच्छे से कवरेज दे। एंड स्पोर्ट्स ब्रा के साथ साथ आप कोशिश करो ट्यूब वाला जो ब्रा होता है वो भी आप कुछ ऐसा बेसिक कलर रखो ताकि वो जो भी आपको सी थ्रू जो कपड़ा होता है उसमें आप वेयर कर सको। और यही चमका भी जो स्पोर्ट्स ब्रा होता है, नॉर्मली जो इनवेयर होता है वो भी बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होता है, मटेरियल बहुत ज़्यादा अच्छा होता है, तो उसमें भी आप पैसा इन्वेस्ट कर सकते हो। हम लड़कियों का जब ड्रेस पहनता है तो पैंटी लाइनर दिखता है, तो ऐसे ही जो पैंट आता है उसमें आप पैसा इन्वेस्ट कर सकते हो, बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल सॉफ्ट होता है। एंड हमेशा कोशिश करना कॉटन पैंटी आप वेयर करने के लिए, इसमें आपको ब्रीथ मिलेगा, अच्छा सॉफ्ट रहता है। ये जिबामी का है, ये भी बहुत अच्छा है, एच एम के भी बहुत ज़्यादा अच्छा है।
एंड अर्बानिक का भी बहुत ज़्यादा अच्छा है। ये दो चार कंपनी का मैं यूज़ करती हूँ, बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल रहता है। ये है नॉर्मल से टमी टकर, ये भी बहुत अच्छा है। इसमें आपका थोड़ा बहुत भी टमी में फैट होता है ये भी छुप जाता है, तो ये भी एक होना चाहिए। और ये है साइकिल शॉर्ट्स जो कि बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। तो आई होप आप लोगों को थोड़ा बहुत आइडिया मिल गया होगा कि आप लोगों को कौन सा इनवेयर यूज़ करना है। नेक्स्ट है वुडन कोम, जो हर लड़की के पास होनी ही चाहिए, क्योंकि प्लास्टिक के कोम से हमारे हेयर में फ्रिक्शन पैदा होता है एंड वुडन कोम बहुत ही अच्छा होता है, हमारे हेयर को, स्कैल्प को हेल्दी रखता है एंड ब्लड सर्कुलेशन को भी बहुत अच्छे से इंक्रीज़ करता है, हेयर फॉल को भी कम करता है। एंड वुडन कोम में बहुत ज़्यादा स्कैम भी होता है, तो वुडन कोम जैसे नीम कोम बोल के बहुत सारा मार्केट में मिलता है, तो जब भी आप परचेस कर रहे हो थोड़ा सा रिसर्च एंड सर्च करने के बाद ही आप परचेस करना। एंड वुडन कोम यूज़ करने से हेल्थ बहुत अच्छा रहता है हमारे हेयर का। तो अभी तक अगर आप यूज़ नहीं कर रहे हो तो ज़रूर अपने रूटीन पे एक वुडन कोम को ऐड ज़रूर करना, क्योंकि वुडन कोम यूज़ करने से आपका ओवरऑल जो हेयर का हेल्थ रहता है वो बहुत अच्छा रहता है। नेक्स्ट प्रोडक्ट है facial razor and body razor, जो कि Must Have प्रोडक्ट है। हमेशा रेजर करने से पहले एलोवेरा जेल ज़रूर अप्लाई करना अगर सेंसिटिव स्किन हो, ताकि रैशेज और इरिटेशन आपको ना हो। एंड अच्छा रेजर यूज़ करना बॉडी के लिए जो डिज़ाइन किया गया हो। वैसे तो रेजर तभी करो जब इमरजेंसी हो, नहीं तो आप वैक्सिंग कर सकते हो। वैसे तो सबका अपना अपना चॉइस होता है, बट रेज़र अगर आप कर रहे हो तो हमेशा ध्यान रखना रेज़र करने से पहले एलोवेरा जेल या फिर अच्छा क्वालिटी का कोई शावर जेल यूज़ करो, ताकि स्मूथली आपको हेयर को रिमूव हो जाए एंड आपके स्किन को बिल्कुल भी इरिटेट ना करे। और फेस के लिए भी अच्छा क्वालिटी का रेज़र यूज़ करना, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है हमारे फेस के स्किन के लिए। और साथ ही साथ आपके पास बिकिनी रेज़र भी होनी चाहिए आपका फेमिना हाइजीन को मेंटेन करने के लिए, और बहुत सारा होना चाहिए ताकि आप एक रेज़र बार बार यूज़ ना करो एंड आप अच्छे से हाइजीन को मेंटेन कर सको। नेक्स्ट है most important face cleaning brush. ये सिलिकॉन बेस्ड ब्रश है एंड मेरा बहुत ज़्यादा फेवरेट है। पिंक वाला मैंने मिनीसो से लिया था, दो मैंने मीशो से लिया है।
ये यूज़ करने के बाद आपका फेस क्लीन करने का एक्सपीरियंस ही बदल जाएगा, क्योंकि डीपली फेस को क्लीन तो करता ही है, मेकअप को बहुत अच्छे से डीपली क्लीन करता है। फेस में जो डर्ट, पॉल्यूशन, जो ऑयल रहता है वो सारे चीज़ को बहुत ही डीपली क्लीन करता है एंड आपके फेस को बहुत ही लाइट एक्सफोलिएट भी करता है। एंड ये बहुत ही अच्छा रहता है स्किन का क्लीन करने के लिए। एंड ये बहुत सारा डिज़ाइन में भी मिलता है मार्केट में। एंड नोज़ के लिए भी बहुत अच्छे से फिंगर ब्रश मिलता है, जिससे आपका वाइट हेड्स, ब्लैक हेड्स भी रिमूव हो जाता है। तो ये Must Have है, आप ले सकते हो। बहुत सारे डिज़ाइन का मेरे पास है एंड आई लव इट. बहुत ज़्यादा रीजनेबल प्राइस में मार्केट में मिल जाता है, फिर मिनीसो में भी आप ले सकते हो। और ये जो प्रोडक्ट है ये सबके लिए Must Have तो बिल्कुल भी नहीं है, बट मेरे लिए है। बताती हूँ क्यों, क्योंकि मैं होम रेमेडीज़ यूज़ करती हूँ और खुद को मोटिवेट करने के लिए मुझे ना क्यूट क्यूट चीज़ें बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। तो मुझे ये दिखा पूरा फेस पैक लगाने के लिए पूरा एक किट दिखा, जिसमें एक स्पॉन्ज है जो भी कि बहुत ज़्यादा यूज़फुल है, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है। स्प्रे बॉटल, एक ब्रश मिला जिसमें फेस पैक लगा सकते हैं, स्पैचुलर मिला, यहाँ पे छोटा छोटा स्पून मिला एंड एक क्यूट सा बोल मिला। तो मुझे ये क्यूट क्यूट चीज़ ना बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट करता है, मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है कि मैं अपना अच्छे से स्किन केयर कर सकूँ। तो ये चीज़ मैंने लिया तो आप लोगों को मैंने दिखा दिया है। नेक्स्ट है हॉट जेल बैग, जो कि बहुत ज़्यादा यूज़फुल है, जो कि हर लड़की के पास होनी चाहिए। एवरी मंथ ज़रूरत होती है, क्योंकि हमें पीरियड टाइम पे पेट में बहुत ज़्यादा पेन होता है, बैक में पेन रहता है और ये मसल को बहुत अच्छे से रिलैक्स करता है। पीरियड टाइम पे ये गर्ल्स के लिए तो Must Have प्रोडक्ट है। ये वैसे बहुत ज़्यादा रीज़नेबल प्राइस में मिलता है, डेढ़ सौ, दो सौ एंड ढाई सौ में मिल जाता है। अमेज़न, फ्लिपकार्ट है, मीशो में आपको मिल जाता है। और ये जल्दी से डैमेज भी नहीं होता है, लॉन्ग लास्टिंग प्रोडक्ट है और हर एक लड़की के लिए Must Have है, तो इसको ज़रूर आप लोग ऐड करना। नेक्स्ट है हेयर क्रंचेस, जो बहुत ज़्यादा Useful प्रोडक्ट है। जब से मैंने यूज़ करना शुरू किया है, क्योंकि ये सैटन का बना हुआ है, तो मेरा हेयर ब्रेकेज बहुत ज़्यादा कम हो गया है। एंड इसमें आप पोनी भी बना सकते हो या फिर चोटी बना सकते हो, रात में बना के सो सकते हो। बहुत ज़्यादा ये अच्छा होता है हेयर के लिए, तो ये तो Must Have प्रोडक्ट है, तो आप ज़रूर यूज़ करना और नॉर्मल रबर बैंड अब से यूज़ मत करना। नेक्स्ट है बॉडी शावर एक्सफोलिएटर। ये एक्सफोलिएटर ग्लव बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, बहुत अच्छे से स्किन का जो डेड सेल है उसको रिमूव कर देता है एंड आप अपना बॉडी शावर रूटीन को और अच्छे से इम्प्रूव कर सकते हो इन एक्सफोलिएटर ग्लव के साथ, क्योंकि ये जो एक्सफोलिएटर ग्लव है आपका रोज़ जब आप शावर लेते हो माइल्ड एक्सफोलिएट करता है आपका बॉडी का जो मोटा जो डेड सेल रहता है उसको अच्छे से रिमूव करता है। तो उससे क्या होता है, बॉडी का जो स्किन का टेक्सचर है उसको बहुत अच्छे से स्मूथ करता है। ये जब आप एक बार जब यूज़ करने लगोगे आपको खुद समझ में आ जाएगा कि आपका बॉडी का जो स्किन है कितना ज़्यादा सॉफ्ट हो गया है एंड बहुत अच्छे से बॉडी का जितना भी डर्ट्स रहता है वो अच्छे से क्लीन रहता है। एक बार यूज़ करोगे तो इसके बिना आप कभी भी शावर लेने नहीं चाहोगे। तो बहुत ज़्यादा ये Useful प्रोडक्ट है, तो इसको ऐड कर सकते हो रूटीन में। नेक्स्ट है फुट स्क्रबर, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है हमारे ग्रूमिंग में। फुट स्क्रबर ये मैंने मिनीसो से लिया था, बहुत ही अच्छा है एंड ये टू इन वन काम करता है। वो कैसे मैं आप लोगों को दिखाती हूँ। आपके जितने भी डेड सेल है उसको अच्छे से रिमूव कर देता है एंड ऊपर में भी आपका जो पाँव में जो डेड सेल है उसको भी रिमूव कर देता है। एंड ड्राई में आप इसका जब डेड सेल रिमूव करते हो तो पूरा डेड सेल इसका रिमूव हो जाता है। जैसे कि मेरा कितना सारा डेड सेल रिमूव हो रहा है, जैसे कि आप लोग देख सकते हो पूरा निकल गया है। एंड जितना भी रहता है आपका डेड सेल वो रिमूव भी कर देता है एंड बहुत ज़्यादा स्मूथ भी कर देता है। तो ये Must Have प्रोडक्ट है, बहुत अच्छा है, रिजनेबल प्राइस में भी मिलता है। ये मैंने मिनीसो से लिया था। और भी आप अपने फिट के लिए ये मास्क यूज़ कर सकते हो। ये फिट केयर मास्क है, ये भी मैंने मिनीसो से लिया था। ये हंड्रेड ट्वेंटी में आता है। ये भी बहुत ज़्यादा अच्छा यूज़फुल होता है। पाँव की खूबसूरती और इसका हाइजीन मेंटेन के लिए आप ऐसे ही कोई टूल्स जो फुट के लिए होता है आप उसमें पैसा इन्वेस्ट कर सकते हो। बहुत ही लॉन्ग लास्टिंग रहता है, बहुत ही रीजनेबल प्राइस में मिलता है। सो ये तो Must Have प्रोडक्ट है, तो आप अपने रूटीन पे ज़रूर इसको ऐड करना। लास्ट है फेस सीट मास्क। कहीं बाहर जाना होता है तो मुझे इंस्टेंट अगर ग्लो और हाइड्रेशन चाहिए होता है, मेरे पास टाइम नहीं होता है, तो मैं सीट मास्क यूज़ करती हूँ। एंड मेरे लिए तो ये सारे प्रोडक्ट जो मैंने शो किया है Must Have प्रोडक्ट है। मैं अपना ब्यूटी रूटीन पे इसको ऐड किया है ताकि और ज़्यादा इम्प्रूव कर सकूँ और मुझे मोटिवेशन भी मिलता है। एंड अपना स्किन हेयर बॉडी के लिए भी थोड़ा थोड़ा जो चीज़ मैंने ऐड किया है ये मैंने एक दिन में बिल्कुल भी नहीं लिया है। हर महीने थोड़ा थोड़ा मैंने पैसा मैंने सेविंग किया है, उसके बाद मैंने ये सारे चीज़ परचेज़ किया है। इनमें से कौन सा चीज़ आप लोगों को ज़्यादा अच्छा लगा, यूज़फुल लगा, ये कमेंट करके ज़रूर बताना। और आप लोग कौन सा वाला परचेस करने वाले हो ये भी बताना। एंड आज का वीडियो आप लोगों को कैसा लगा ये भी मुझे कमेंट करके बताना। फिर मैं आप लोगों से मिलूंगी मेरे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए वीडियो को लाइक कर दो, SHARE कर दो एंड खुश रहो, खुद को प्यार करो एंड अपने आप को बहुत अच्छे से पैम्पर करो। And thank you for watching, thank you for love. आप लोगों को बहुत सारा प्यार। Next video summer skin care related video बनाऊँ या फिर कुछ और, कमेंट में ज़रूर बताना। Bye, thank you for watching.